नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गणेश देवांगन और मेरे YouTube channel Rani tailor and designer में आप लोगों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के अपने इस वीडियो में मैं आप लोगों को परफेक्ट प्रिंसेस कट ब्लाउज की कटिंग, वो भी पूरी detail से step by step कैसे करते हैं वो बताऊंगा। तो आप मेरे इस वीडियो को पूरा देखिए और साथ ही साथ आप लोगों से कहना चाहूँगा कि अगर आप मेरे इस वीडियो को पसंद करते हैं, मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को दबाएं, जिससे कि ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आप लोगों को मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम नाप को समझ लेते हैं। Blouse की लंबाई चौदह इंच है, शोल्डर इसका साढ़े दस इंच है, सीना अड़तीस इंच, कमर तीस इंच और सामने गला छः इंच है और पीछे गला नौ इंच है। दोस्तों, ये जो नाप है ये बॉडी नाप नहीं है, ये कपड़े से नाप लिया हुआ है। और कपड़े से और बॉडी से नाप कैसे लेते हैं उसका मैं ऊपर आई बटन में लिंक दे रहा हूँ, आप चाहे तो उसे भी देख सकते हैं। दोस्तों, मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा कि सबसे पहले अगर हम प्रिंसेस कट ब्लाउज की कटिंग करते हैं तो हमें पहले इसको बैक पोर्शन को कटिंग करना पड़ेगा। उसके बाद हम सामने पल्ले का पोर्शन कटिंग करेंगे जिसमें कि सारा मार्जिन ऐड रहेगा। हमको कपड़े में रख के कटिंग करते वक्त और भी कोई मार्जिन हमको ऐड करने की आवश्यकता नहीं है। आप वीडियो को कंटिन्यू देखिए और पूरा देखिए। आप पूरा वीडियो को देखेंगे तो आप इस इस कटिंग को अच्छे से समझ सकते हैं, प्रिंसेस कट को समझ सकते हैं। मैं आज इसमें सारे चीज़ें पफ से लेके शोल्डर, आर्म होल, हर चीज़ों को पूरी detail से आप लोगों को बताऊंगा। तो चलिए पहले हम Blouse की लंबाई को समझ लेते हैं। Blouse की लंबाई चौदह इंच है, तो मैं इसमें एक इंच यानी कि सिलाई मार्जिन ऐड कर रहा हूँ। मैं कटिंग कर, ड्रा कर रहा हूँ पंद्रह इंच में। देखिए मैं पंद्रह इंच में निशान लगा रहा हूँ और एक पंद्रह इंच में मैं आगे भी ऐसा निशान लगा रहा हूँ। देखिए आप हमेशा जब भी सीधी लकीर खींचते हैं तो स्केल का उपयोग करें। और मैं आप लोगों से एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि ब्लाउज कटिंग करते वक्त आप बिल्कुल भी हड़बड़ी ना करें, आराम से हर चीज़ों को समझ के और कपड़े में डायरेक्ट कटिंग ना करके पहले पेपर में कटिंग करिए। उसके बाद आप जहाँ जहाँ हमें कमी महसूस होती है तो हम उसको रख के सुधार सकते हैं, इसीलिए आप पहले पेपर में कटिंग करिए। अब आते हैं हम शोल्डर में। चूँकि शोल्डर साढ़े दस इंच है तो साढ़े दस इंच का हाफ होगा हमारा सवा पाँच इंच। तो मैं सवा पाँच इंच में यहाँ पर निशान लगा रहा हूँ और एक सवा पाँच इंच में मैं इस साइड भी आगे ऐसा निशान लगा रहा हूँ। और मैं इसमें गले का जो फैलाव है वो ढाई इंच ले रहा हूँ। ये देखिए, ये क्योंकि हमारा बैक पोर्शन है तो मैं इसको ऐसा लंबा गला डीप लूँगा, इसकी वजह से मैं इधर लंबा निशान लगाया हूँ। देखिए दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं हमेशा 40 इंच Blouse तक गले का जो फैलाव है उसको ढाई इंच रखता हूँ। उसके ऊपर का जो Blouse है यानी कि बयालीस इंच, चौवालीस इंच, छियालीस इंच, अड़तालीस इंच, उसके गले को फैलाव को मैं तीन इंच रखता हूँ, यानी कि तीन इंच का डबल छः इंच। और ढाई इंच में भी अगर आप छोटे साइज का Blouse Cutting करते हैं तो शोल्डर का इशू नहीं होगा और न ही आपको यहाँ पर से डाउन करने की आवश्यकता है। मैं आप लोगों से एक चीज़ कहना चाहूँगा कि जब भी हम Blouse में शोल्डर को ज्वाइंट करते हैं तो ये देखिए यहाँ पर हमको पौन इंच दबाना है। पौन इंच आप समझ रहे होंगे तो मैं आपको बताना चाहूँगा, पौन इंच मतलब ये देखिए ये हमारा एक इंच है, एक इंच से पाव इंच कम हम शोल्डर को दबाव रखेंगे यहाँ पर सिलते वक्त। क्योंकि हमारा नीचे जब अगर हम अस्तर वाला Blouse बनाते हैं या पलटी करते हैं या नीचे पट्टी भी लगाते हैं तो वो सिर्फ हमारा पाव इंच ही दबता है और हमने सिलाई इंच हमेशा एक इंच लेते हैं सिलाई मार्जिन। तो ऊपर शोल्डर में आप पौन इंच दबाइए और पाइपिंग को लगाते वक्त यहाँ दो इंच इस साइड और दो इंच बैक साइड, मतलब शोल्डर के आसपास दो दो इंच हमें थोड़ा सा पाइपिंग को खींच के लगाना है, तो आपको शोल्डर कभी भी आपकी गिरेगा नहीं, इस बात की मेरी गारंटी है। अब हम इसको स्केल से सीधा खींच लेंगे और ये मैं इसमें गले का भी सीधा खींच लेता हूँ क्योंकि बैक पोर्शन है हमारा, गला इसमें हम डीप रखेंगे। अब आते हैं हम इसके आर्म होल में। तो आर्म होल मैं इसका ले रहा हूँ अड़तीस इंच सीना है तो इसका मैं ले रहा हूँ साढ़े पाँच इंच, ये साढ़े पाँच इंच। एक चीज़ और कहना चाहूँगा, सीना के अकॉर्डिंग आर्म होल कभी नहीं काटा जाता, हमेशा आर्म होल आस्तीन के आर्म होल यानी आस्तीन की मोरी के अकॉर्डिंग, आस्तीन का जो गोलाई आता है यहाँ पर इस पोर्शन में, उसके अकॉर्डिंग काटा जाता है। क्योंकि कई बार आप समझने की कोशिश करेंगे, कई बार Blouse का सीना कम होता है लेकिन आस्तीन जो है वो मोटा होता है, तब अगर हम इसमें कम Cutting करेंगे सीने के अकॉर्डिंग तो ये हमारा ये चीज़ टाइट हो जाएगा। इसकी वजह से आप ध्यान रखेंगे कभी भी हम जब Cutting करते हैं तो आप आर्म होल को छोटा Cutting करिए, आस्तीन जब लगाने का समय आता है उस समय आर्म होल को आप नाप लीजिए, उसके बाद आस्तीन को इसमें फिट करिए। अगर ये आर्म होल हमारा छोटा होगा तो हम आस्तीन के अकॉर्डिंग इसको काट के बड़ा कर सकते हैं, लेकिन अगर कहीं पहले से हम बड़ा काट लेंगे तो आस्तीन लगाते वक्त हमारा ये आर्म होल उसमें फिट नहीं होगा। इस बात का भी विशेष ध्यान रखेंगे आप। चलिए अब हम इसको सीधा खींच लेते हैं ऐसा। मैं इसमें गले ड्रा कर लेता हूँ, क्योंकि हमारा गला नौ इंच है तो मैं इसमें साढ़े नौ इंच ले रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर हमारा पाव इंच ऑलरेडी बढ़ जाएगा।
और पौने इंच यहाँ दबेगा, मतलब नौ इंच हमारा रेडी गला आएगा। अब आते हैं हम सीना में। तो सीना हमारा अड़तीस इंच है, तो अड़तीस इंच का एक चौथाई होगा साढ़े नौ इंच, ये साढ़े नौ इंच। और मैं इसमें डेढ़ इंच मार्जिन ऐड कर रहा हूँ। ये मार्जिन हमारा ढीला और टाइट करने के काम आता है। अब आते हैं हम कमर में, तो कमर हमारा तीस इंच है, तो उसका एक चौथाई होगा साढ़े सात इंच और एक इंच जो बैक पोर्शन में हम यहाँ डॉट मारते हैं उसके लिए। और हमने ऊपर डेढ़ इंच लिया था मार्जिन, तो डेढ़ इंच मैं नीचे भी मार्जिन ले रहा हूँ। एक बराबर इक्वल हमेशा मार्जिन लेना चाहिए। देखिए इस बात का ध्यान रखेंगे कि ये मार्जिन जो है इन केस फ्यूचर में कभी Blouse टाइट होता है तो ये उसके काम आता है। अब आते हैं हम इसके आर्म होल में। तो आर्म होल की अच्छी फिटिंग के लिए यहाँ सलवट ना आए, इसकी वजह से मैं इसको आधा इंच अंदर की ओर डाउन लेता हूँ। और देखिए यहाँ से करीब करीब आप ढाई तीन इंच छोड़ के इसको ऐसा राउंड बिल्कुल ऐसा ले लीजिए। ये देखिए ये राउंड ऐसा, और इसको लास्ट में नहीं मिलाना है। अगर आप बिगिनिंग स्टेज में हैं तो यहाँ से आप टेप रख के इसको एक इंच नाप सकते हैं, ये सामने पल्ले की गहराई होगी। और यहाँ पर से टेप रख के हम डेढ़ इंच नापेंगे तो बैक पोर्शन की गहराई होगी। अब इसको हम ऊपर से ले रहे हैं, देखिए ऐसे, और इसको बिल्कुल जहाँ पर हमने मार्जिन लिया था यहाँ पर इसको लाके हमको ऐसे ये मिला लेना है। ये देखिए हमेशा आर्म होल आप ऐसी ही Cutting करिए, ना इसको बाहर की ओर ज़्यादा करिए ना अंदर की ओर। बाहर की ओर करेंगे तो यहाँ पर रिंकल्स या सलवटें आएगी, और ज़्यादा अंदर कर लेंगे हम तो यहाँ पर ये जो पोर्शन होता है इसमें खिंचाव आता है, एकदम ज़्यादा फिट लगता है, तो इसको भी हम एकदम अंदर की ओर ना लेंगे। तो देखिए ये बैक पोर्शन हमारा कम्प्लीटली ड्रा हो चुका है। और मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा अगर आपको फिर भी समझ में ना आए तो इस वीडियो को आप रिवाइंड करके देख सकते हैं। मैं आप लोगों को पूरी detail से बता रहा हूं, तो आप इस वीडियो को कंटिन्यू पूरा देखिए। तो चलिए हम इसको अब कट कर लेते हैं। ये बैक पोर्शन कट हो गया है। अब हम इसको रख के सामने पल्ले को Cutting करेंगे। तो उसके लिए मैं एक अलग से पेपर ले लिया हूँ। अब हमें क्या करना है, तो सबसे पहले हमें यहाँ पर एक इंच में, आप चाहें तो सवा इंच भी ले सकते हैं, मैं इसमें एक इंच ले रहा हूँ। ये एक इंच में आप ऐसा निशान लगा लीजिए और इसको भी स्केल से सीधा खींच लीजिए, क्योंकि ये सामने पल्ला है हमारा। और इस साइड हमको हुक और आई पट्टी के लिए सिलाई मार्जिन लेनी है। देखिए मैं आधा इंच से थोड़ा सा कम लेता हूँ यहाँ पर सिलाई, तो मैं आधा इंच से कम ले रहा हूँ इसको। ये देखिए ऐसा। अब उसके बाद हमने जो बैक पोर्शन Cutting किया था उसको इसके पर रख के देखिए जहाँ पर मैंने ड्रा किया हुआ है बिल्कुल उसको छोड़ के मैं ये देखिए मैं इसको ड्रा कर रहा हूँ, यानी कि कॉपी कर रहा हूँ।
ये हो गया है। सबसे पहले मैं इसमें गले का फैलाव ले लेता हूँ। चूँकि मैंने सामने पल्ले, पीछे पल्ले में ढाई इंच लिया था, इसमें भी मैं ढाई इंच ले रहा हूँ। ये देखिए, इसको स्केल से सीधा कर लीजिए। अब हम सामने गला ड्रा कर लेते हैं। सामने गला हमारा छः इंच था तो मैं इसमें साढ़े छः इंच में ड्रा कर रहा हूँ। मैं गोल ले रहा हूँ, आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग गला ले सकते हैं। अब हम इसमें सामने पल्ले की गहराई ले लेते हैं। ये देखिए, इस बात का ध्यान रखेंगे कि हमको इस साइड उसको उठाना है, इसमें लाके नहीं मिलाना है। ये क्यों ऐसा करना है मैं भी आगे आपको बताऊंगा। अब उसके बाद फ्रेंड्स हमको क्या करना है, तो हमको इसका मेन डॉट पॉइंट निकाल लेना है। क्योंकि अड़तीस इंच सीना है तो मैं इसमें मेन डॉट पॉइंट ले रहा हूँ साढ़े दस इंच में। देखिए दोस्तों, मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा, अगर छोटे साइज का भी Blouse होता है तो आप ऊपर से मेन डॉट पॉइंट को 10 इंच से कम मत निकालिए। अगर आप 10 इंच से कम निकालते हैं, ऊपर हमारा पौने इंच दब जाएगा, तो ये आएगा आपका सवा नौ इंच। तो बनने के बाद ये Blouse ऊपर की ओर चढ़ जाएगा। इसकी वजह से आप साढ़े दस इंच में ही निकालें डॉट पॉइंट। और जैसे जैसे इसका Blouse का साइज बढ़ते जाता है, ये डॉट पॉइंट है थोड़ा थोड़ा नीचे आते जाता है। इस बात का भी ध्यान रखेंगे। और एक चीज़ और बताना चाहूँगा, मैं इसमें अड़तीस इंच है तो मैं इसमें ले रहा हूँ तीन इंच में ले रहा हूँ, देखिए। और आप भी इसमें तीन इंच में, सॉरी तीन नहीं साढ़े तीन इंच में, मैं साढ़े तीन इंच में लिया हूँ, तीन इंच कह दिया, सॉरी उसके लिए। देखिए जैसे जैसे Blouse का साइज बढ़ते आता है, ये भी जो है ये इस साइड आगे बढ़ते आता है, इस बात का भी आप ध्यान रखेंगे। तो मैंने ऊपर से लिया है साढ़े दस इंच और यहाँ पर से लिया है साढ़े तीन इंच, ये बात भी ध्यान रखेंगे। और मैं यहाँ पर नीचे भी साढ़े तीन इंच में ये निशान लगा लिया हूँ। अब इसको मैं यहाँ पर से स्केल से ऐसा सीधा मिला लिया और इस साइड हमको ले लेना है पाँच इंच में। देखिए जहाँ भी टेप पाँच इंच में आएगा निशान, ये यहाँ पर, और इसको यहाँ से हल्का सा राउंड लेते हुए लाके इसको मिला लीजिए। ये हमारा सामने पल्ले का एक पोर्शन का शेप रेडी हो गया है। अब हम इसमें पफ क्रिएट करने के लिए क्या करना है, तो देखिए मैं बताना चाहूँगा, मैंने अपने लास्ट वीडियो में बताया था, सब्यसाची Blouse में हम साढ़े तीन इंच लेते हैं तभी पफ का क्रिएट अच्छा आता है। Princess cut में भी अगर पफ का फुलाव अच्छा चाहिए आपको, मतलब शेप अच्छा चाहिए, तो हम इसमें साढ़े तीन इंच में रखेंगे। देखेंगे, ध्यान रखेंगे आप साढ़े तीन इंच में। और मेरी सलाह यही है कि अगर तीस इंच अट्ठाईस इंच सीना का Blouse है तब इसका आप गैप को कम रखिए, नहीं तो साढ़े तीन इंच से आप कम बिल्कुल ना रखें। उसके बाद एक चीज़ और चाहूँगा, बताना चाहूँगा मैं, कई बार मैं देखता हूँ कुछ लोग इसको ऐसा ला के तिरछा मिला लेते हैं ऐसा, तो ये भी गलती ना करें। अगर ऐसा तिरछा ला के मिलाएंगे तो यहाँ पर आपका नोक बन जाएगा, यानी कि Blouse बनने के बाद बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। हमेशा आप यहाँ पर देखिए मैं क्या शेप ले रहा हूँ, आपको बिल्कुल ऐसा ही शेप लेना है। देखिए बिल्कुल ऐसा ही शेप लीजिए, तभी आपका पफ का जो फुलाव है वो अच्छा आएगा। तो देखिए ये हमारा सामने पल्ले का जो शेप था पफ क्रिएट करने का, वो मैंने रेडी कर लिया है। अब हमें क्या करना है, तो देखिए अब मैं इतना ही ऐसी काट दूंगा तो हमको यहाँ पर कपड़े में रख के मार्जिन ऐड करना पड़ेगा। तो हमको इसमें अब मार्जिन ऐड करना है। चूँकि मैं साढ़े तीन इंच का यहाँ पर गैप ले लिया है और आधा इंच सिलाई यहाँ दबेगा हमारा, अब आधा इंच सिलाई यहाँ दबेगा, यानी कि एक इंच इस सिलाई का मार्जिन हो गया और साढ़े तीन इंच का ये हो गया। मतलब हमको यहाँ पर से इसको साढ़े चार इंच बढ़ा लेना है। ये ऐसे, ये मैं साढ़े चार इंच यहाँ पर इसको बढ़ा लिया हूँ। बिल्कुल इसी लाइनिंग के सीधे में लगाइए निशान। और इस साइड भी हमको लेना है एक इंच, क्योंकि आधा इंच यहाँ पर सिलाई मार्जिन और आधा इंच हमारी सिलाई मार्जिन यहाँ पर। अब इसको मैं स्केल से लाके ऐसा मिला लेता हूँ। अब आपको बताना चाहूँगा मैं कि यहाँ पर मैंने इसको क्यों ऊपर की ओर लिया था। जब हमारा ये Blouse, जब हम इसको जोड़ेंगे आपस में, तो ये तिरछा होके ये जो पोर्शन है ये इधर आएगा, तो ये ऑटोमेटिक हमारा यहाँ पर आके मिल जाएगा। इसकी वजह से मैंने यहाँ पर इसको तिरछा लिया था। आप समझ गए होंगे, अगर नहीं समझे हैं जब आप Blouse स्टिच करेंगे तो इस बारे को, इस बात को आप समझ जाएंगे। अब क्या करना है यहाँ पे, अब हमें इसको यहाँ पर लाके ऐसा मिला लेना है, ये ऐसा, और इसको भी यहाँ पर से इसको जहाँ पर और लास्ट में लाके हमको यहाँ पे ऐसा मिला लेना है। देखिए क्योंकि मैं इसको इसलिए बड़ा काट रहा हूँ, जब ये आपस में जुड़ेगा तो ये वाला जो पोर्शन है सिलाई लगने की वजह से ये हमारा थोड़ा सा घट जाएगा, मतलब खिंचा जाएगा, छोटा हो जाएगा। उसके बाद जब ये सीधा हो जाएगा, सॉरी हम सिल लेंगे इसको, तो फिर इसको हम बैक पोर्शन के अकॉर्डिंग, जैसे ये हमारा बैक पोर्शन है, अगर थोड़ा बहुत ये बढ़ता है तो इस पोर्शन के अकॉर्डिंग हम सामने पल्ले को यहाँ नीचे से काट लेंगे। तो ये हमने कंप्लीटली princess cut blouse को ड्रा कर लिया है। आपको कहीं भी कोई कंफ्यूजन होता है तो आप इस वीडियो को रिवाइंड करके या मुझसे मेरे व्हाट्सअप नंबर में या कमेंट्स करके मुझसे पूछ सकते हैं। तो चलिए अब हम इसको Cutting कर लेते हैं।
Princess cut blouse cut के रेडी हो गया है। उम्मीद करता हूं कि यह वीडियो आप लोगों को पसंद आएगी। अगर आपको फिर भी कोई डाउट होता है तो आप इस वीडियो को रिवाइंड करके देख सकते हैं। तो मिलते हैं अपने किसी ऐसे ही जानकारी भरे वीडियो में। जब तक के लिए take care, thank you for watching, जय हिंद।